हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks. तो यहाँ पर है मेरे पास Redmi Note 7 और साथ में मेरे पास है OnePlus 6। ठीक है, OnePlus 6 बोल रहा हूँ, आगे अगर कुछ गलत बोल दूँ इसको तो इग्नोर कर देना, रेड कलर का है। और यहाँ पे हम लोग करने वाले हैं स्पीड टेस्ट दोनों के बीच में। मुझे पता है कि फ़र्क है दोनों में काफ़ी ज़्यादा, लेकिन कितना फ़र्क है Redmi Note 7 के साथ ये हम लोग यहाँ पर पूरी तरह से मेजर करेंगे और देखेंगे कि क्या होता है। सबसे पहले my device info पे चलते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ कॉन्फ़िगरेशन है इसकी। और यहाँ पर जो है डिवाइस लिख के जो आ रहा है आप इसको पढ़ सकते हो, यहाँ पर इसकी कॉन्फ़िगरेशन मेंशन की हुई है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों में एंड्रॉइड पाई आपको देखने को मिल जाता है। सीपीयू दोनों के अंदर आपको एट कोर्स का देखने को मिल जाता है। और अगर बात करें सेंसर की तो सेंसर जो है एक फ़ोन में चौवालीस, एक फ़ोन में पैंतालीस है, यानी कि Redmi Note 7 से ज़्यादा सेंसर OnePlus 6 के अंदर आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है। एक सेंसर का फ़र्क है, ज़्यादा फ़र्क नहीं है। फीचर्स की बात करें तो सारे फीचर्स सेम है, बस इतना है कि Redmi Note 7 Pro के अंदर आपको IR blaster देखने को मिलता है जो कि OnePlus नहीं देती है, OnePlus में नहीं मिलता है। आगे हम लोग क्रोम का टेस्टिंग करते हैं। पहले क्रोम किस में ओपन होता है, तो पहले क्रोम जो है OnePlus के अंदर ओपन हुआ, जैसा कि आपने देखा। व्हाट्सएप ओपन करते हैं तो पहले व्हाट्सएप जो है OnePlus के अंदर ओपन हुआ, जैसा कि आपने देखा, यहाँ पर रिजल्ट सामने था। कैमरा ओपन करते हैं तो कैमरा भी पहले जो है OnePlus का ओपन हुआ, उसके बाद Redmi Note 7 का हुआ। भाई Redmi Note 7, okay guys cuts के लिए सॉरी। कैमरा की बात करते हैं, कैमरा पहले किसमें ओपन होता है, तो कैमरा जो है यहाँ पे OnePlus के अंदर पहले ओपन हुआ था, जैसा आपने देख लिया था। फाइल मैनेजर के अंदर आते हैं तो फाइल मैनेजर पहले OnePlus के अंदर ओपन हुआ। यार जब मैं यही testing Redmi Note 7 Pro के साथ कर रहा था, मैं सच बता रहा हूँ Redmi Note 7 Pro के अंदर कुछ हालात में Redmi Note 7 Pro जो है OnePlus को बीट कर रहा था, बट यहाँ पर तो रिजल्ट कुछ और ही है। इंस्टाग्राम की बात करते हैं तो इंस्टाग्राम भी पहले आपने देखा कि OnePlus के अंदर ओपन हुआ है। और आगे बढ़ते हैं, रुक जाओ, मिनिमाइज हो जाओ भाई, हाँ आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर ओके सॉरी, यहाँ पर AnTuTu benchmark को लेते हैं तो AnTuTu benchmark ranking का ऐप है, मैंने टेस्ट ऑलरेडी कर रखा है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कितना फ़र्क है, फ़र्क दुगना से भी ज़्यादा है। Redmi Note 7 Pro में तो दुगना का फ़र्क था, बट यहाँ पर दुगना से भी ज़्यादा है। और देख सकते हैं आप किस तरह से है। यहाँ पर C P U, G P U, U X और मेमोरी दोनों फ़ोन के आपको साफ देखने को मिल जाते हैं। ठीक है, CPU के मामले में तो Redmi Note 7 Pro इससे हल्का सा ही कम था, बाकी सब चीज़ों के मामले में बहुत फ़र्क था। और यहाँ पर तो यार मतलब बहुत ज़्यादा का फ़र्क हो गया है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं, फेसबुक के ऊपर देखते हैं फेसबुक पहले किसमें ओपन होता है, तो फेसबुक भी पहले OnePlus के अंदर ओपन हो गया। यार मैं चाहता हूँ Redmi Note 7 एक बार जीत जाए एटलीस्ट। तो यहाँ पर गैलरी भी जो है पहले इसमें ओपन हो गया। उसके बाद प्ले स्टोर की बात करते हैं तो प्ले स्टोर भी जो है पहले OnePlus के अंदर ओपन हो गया। अब यार अब अब कुछ बचा ही नहीं, अब मैं क्या बोलूँ, रुको बैक करता हूँ यहाँ पर और बैक करता हूँ यहाँ पर। अगला पबजी है, बट पबजी हम लोग लास्ट में करेंगे। यूट्यूब ओपन करते हैं, देखते हैं पहले किस में ओपन होता है। तो पहले यूट्यूब Redmi Note 7 में ओपन हो गया। फाइनली यार Redmi Note 7 at least एक जगह तो जीत गया। ट्विटर देख लेते हैं पहले किस में ओपन होता है, तो ट्विटर पहले जो है Redmi Note 7 के अंदर ओपन हुआ और इसके अंदर इंस्टॉल नहीं है ट्विटर, तो वो एक अलग पेज पे रिडायरेक्ट कर रहा था खुद को। आगे बात करते हैं मी ड्रॉप की, तो देख लेते हैं मी ड्रॉप पहले OnePlus में ओपन हुआ, मतलब बस जस्ट एक क्लिक करना है और खुल जाता है। Speed test dot net software का यूज़ करके हम लोग यहाँ पर फ़ोन की स्पीड टेस्टिंग को चेक करेंगे और देखेंगे कि किस फ़ोन के अंदर कितनी स्पीड आती है।
इंटरनेट की। दोनों फ़ोन एक ही वाईफाई से कनेक्टेड है और वो एयरटेल का है मेरे दूसरे फ़ोन का, तो डायरेक्ट जो है दोनों एक दूसरे से कनेक्ट हो रहा है और देखते हैं यहाँ पे क्या रिजल्ट आता है। तो अभी कनेक्टिंग कनेक्टिंग शो हो रहा है, आगे कुछ बढ़ेगा घटेगा। सो अभी कनेक्टिंग कनेक्टिंग ही चल रहा है दोनों फ़ोन में। यहाँ डिटेक्ट कर लिया है इसने कि ये एयरटेल है, यहाँ अब इसने कर लिया भारत एयरटेल, भारत एयरटेल आ गया है और वन प्लस के अंदर जो है टेस्ट शुरू हो चुकी है। तो यहाँ पर वन प्लस की जो स्पीड है पिंग वो तिरपन गई है और Redmi Note 7 के अंदर जो पिंग है वो पचपन गई है। ये मैंने पिंग की बात की। बाकी अगर बात करूँ मैं आपसे तो डाउनलोडिंग जो है पूरा हुआ। डाउनलोडिंग में Redmi Note 7 आगे हुआ है, डाउनलोडिंग में Redmi Note 7 Pro भी आगे हुआ था वन प्लस से, ठीक है, लेकिन अपलोडिंग में वन प्लस से पीछे हो गया था Redmi Note 7 Pro। और यहाँ पे Redmi Note 7 को देखते हैं कि ये कितना पीछे होता है वन प्लस से, होता भी है कि नहीं होता है, दोनों चीज़ें हम लोग यहाँ पर देख लेंगे। तो यहाँ पर स्पीड जो है आ गया है, दोनों थोड़ा सा पीछे हो गया है, थोड़ा सा, बहुत थोड़ा सा, ठीक है। तो ये ख़त्म हो गया। आगे जो हमारा लास्ट है, last but not the least, वो है पबजी। तो पबजी दोनों ही फ़ोन में हम ओपन कर रहे हैं और डिटेक्ट पहले वन प्लस के अंदर हुआ है, Redmi Note 7 के अंदर बाद में हुआ है। तो देखते हैं किसमें पहले खुलता है। तब तक के लिए मैं बता दूं यार, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, कुछ पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस घंटी को दबाइए ताकि आप देख सकें वीडियोस हमारे चैनल पर सबसे पहले। और डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सएप ग्रुप लिंक है Redmi Note 7 और Note 7 Pro के लिए डेडिकेटेड, तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको कुछ क्वेश्चन वगैरह पूछना है इस फोन के रिगार्डिंग तो आप वहाँ पर पूछ सकते हैं। एक अपडेट का नोटिफिकेशन पॉपअप हुआ वन प्लस के अंदर, जिसे मैंने हटा दिया, और वही notification I think Redmi Note 7 के अंदर भी आएगा और आ गया है, बट बहुत ज़्यादा देर से आया है। इससे यार ये तो कंफर्म हो गया कि वन प्लस जीत जाएगा, ये कट नहीं हो रहा है, कट हो गया। तो यहाँ पर जो है वन प्लस जीत गया है, जैसा कि आप देख सकते हो, खुल गया है, स्क्रीन आ गया है और वन प्लस यहाँ पे क्लियर विनर बना है। दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मैं मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना। इससे अदर कुछ और अगर आपको टेस्ट देखने हो Redmi Note 7 के तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना, मैं पूरी कोशिश करूंगा रिजल्ट देने की।